भारत मता की भारत मता की इनकलाव वन देश वन देश आप सब लोगों का सहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया इतनी तप्ती धूप के अंदर इतनी देर से इतनी बड़ी संख्या में आप लोग मेरा इंतजार कर रहे हैं मैं आपका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया दा करना चाहता हूँ जितने लोग इस वक्त टीवी में देख रहे हैं उन सब दर्शकों का काभी मैं सही दिल से शुक्रियादा करना चाता हूं सबको मेरा नमशकार, सबको मेरा प्रणाम दोस्तो सीधा जेल से मैं आप लोगों के बीच में आ रहा हूं आपके बीच में आके बहुत अच्छा लग रहा है पचास दिन के बाद अभी अभी मैं मेरी पत्नी भगवन्तमान साथ हम लोग कनौट प्लेस में हनुमान मंदिर में गए थे हनुमान जी का आशिरवाद लिया, उनके दर्शन किये फिर शिवजी के मंदर गए, शनी जी महराज के पास गए उनका सबका आशिरवाद लिया बजरंग बली की खूब कृपा है हमारे उपर हमारी पार्टी के उपर, देशवासियों के उपर उनी की कृपा से आज अचानक में आप लोगों के बीच में होने तो किसी को उमीद नहीं थी कि चुनाव के बीच में मैं जेल से बहार आ जाऊंगा लेकिन उपर बजरंग बली की खुरपा है, नुवान जी की खुरपा है हम लोगों के उपर और चमतकार हुआ हूँ आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ दोस्तो हमारी आम आदमी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है दो राज्यों के अंदर है अभी दस साल पुरानी पार्टी है हमारी पार्टी को कुचलने में खतम करने में प्रधान मंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज़ दिये एक साथ अरविन केजरीवाल मनी सिसोधिया संजेल सिंग सतिंदर जेन बड़ी बड़ी पार्टीयों के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाये पार्टी खतम हो जाती है आम आदमी पार्टी के चार टॉप के लेता इन्होंने जेल भेज़ दिये उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी लेकिन ये पार्टी नहीं है ये एक सोच है जितना ये खतम करना चाते हैं उतना ये बढ़ती जाती है उतना ये बढ़ती जाती है ये क्रश करना चाते हैं प्रधान मंत्री जी आम आदमी पार्टी को जो लोग मोजी जी से मिलने जाते हैं वो कई लोग हमें भी जानते हैं वो बाहर आके हमें बताते हैं कि आपके बारे में सबसे पहले मोजी जी से जो भी मिलने जाता है सबसे पहले वो केजरीवाल की और आम आदमी पार्टी की 10 से 15 मिनट बात करते हैं उनको कहते हैं कि आने वाले समय के अंदर आम आदमी पार्टी ही देश को भविश्य देने वाली है वो खुद भी मांते हैं इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आमादमी पार्टी को बढ़ने से रोका जाए इनको कुछल दिया जाए ये ताना शाहिए अगर उनको लगता है कि आमादमी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलेंज देने वाली है आप अच्छे काम करो आप देश को भविश्य दो आज आपकी सरकार एक अंदर के अंदर आप देश के लिए काम करोगे आमादमी पार्टी को कोई पूछेगा ही नहीं लेकिन आप कुछ काम नहीं करो और आमादमी पार्टी को कुछल दो ये जंतंत्र नहीं है ये इस देश की जंता पसंद नहीं करे इन्होंने आम आदमी पार्टी को गुचलने में कोई कसर नहीं छोड़ी छोटे से लोग है हम छोटी सी पार्टी है 75 साल के अंदर इस कदर किसी पार्टी को और कि उसके नेताओं को प्रताडिक नहीं किया गया जिस तरह से प्रधान मंत्री मोधी जी ने आम आदमी पार्टी को प्रताडिक करने की कोशिश किया मेरे को इन्होंने जेल भेज दिया प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं मैं ब्रश्टाचार से लड़ रहा हूँ देश के सबसे बड़े चोर उचक्के और डक्यतों को इन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मोदी जी कहते थे सतर हजार करोड का इसने घोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद उसी आदमी को अपनी पार्टी में शामिल करके किसी को डिफ्ती सीम बना देते हैं और उनके सारे E.D. और C.B.I. के मामले खतम कर देते हैं और कहते हैं मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूँ मैं मोदी जी को कहना चाहता हूँ भरष्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरी वाल से सीखो प्रधान मंत्री जी भरष्टाचार के खिलाफ लड़ाई केजरी वाल ने लड़ी है 2015 में जब धिली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक और्डियो मेरे पास किसी ने वाक्सटप कर दिया उस और्डियो में मेरा मंत्री किसी दुकान वाले से पांच लाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था विपक्ष को नहीं पता था आप लोगों को याद होगा मैंने अपने खुद मंत्री को CBI के हवाले कर दिया जेल बेज दिया था अपने मंत्री को ये होती है भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई पंजाब के अंदर मेरा एक मंत्री मेरा एक मंत्री भ्रष्टाचार में मेरे को पता चला कि वो पैसे मांग रहा है मीडिया को नहीं पता था हमने अपने मंत्री को उठा के जेल में भेज दिया तुम देश के सारे चोर उचके टकैतों को अपनी पार्टी में शामिल कर लो और केजरी वाल को जेल भेजदो और कहो मैं ब्रश्टाचार के खिलाफ लड़ रहा हूं तो आप रश्टाचार के खिलाफ नहीं लड़ रहें परधान मंत्री जी आप देश वासियों को बेवकुफ मत समझो बच्चे बच्चे के जुबान के उपर हो रहा है कि सारे चोर चको को अपनी पार्टी में शामिल करके और एड़ी और सीबिया के सारे केस उनके रफादाफा कर देते केजरी वाल को क्यों गिरफ़तार किया केजरी वाल को गिरफ़तार करके उन्होंने एक मैसेज दिया है सारे देश को कि अगर मैं केजरी वाल को गिरफतार कर सकता हूँ तो किसी को भी गिरफतार कर सकता हूँ किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुम को गिरफतार कर सकता हूँ एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किवा हुआ है प्रधान मंत्री जीने बहुत ही खतरना देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूं समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर देश के सारे नेताओं को खतम करना चाते हैं मोदी जी और इसको दोस्तर के उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सबको निपता देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सबको निप्टाते जाएंगे विपक्ष के अंदर आज इन्होंने मनीज सिसोदिया को जेल बेज दिया संजय सिंग को जेल बेज दिया सतंदर जैन को जेल बेज दिया केजरिवाल को जेल बेज दिया हिमन सुरेन को जेल बेज दिया मंता दीदी के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया स्टेलिन के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया केरला के सीम के पीछे पड़े है अगर ये चुनाव पीछ जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के उपर थोड़े जिनके बाद मंता दीदी जेल में होगी अगर यह चुनावजीद का इन्होने भीजेत नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए यूस्ट्वेटीफ़